चलिए तो अब आ गई हूँ किचन के अंदर और आज बनाएँगे बहुत ही टेस्टी तरीके से बनने वाला ब्रेकफास्ट, जो खाने में तो super tasty लगेगा ही और इसे बनाना बहुत ही आसान है और बच्चे तो इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं।
तो क्या है ना कि रात में बनाए थे चावल। तो चावल तो आप कितना भी नाप करके बनाइए तो भी थोड़ा बहुत तो ज़्यादा हो ही जाता है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसका कुछ बना लिया जाए। अगर इस समय नहीं बनाऊँगी तो हो सकता है कि ये ख़राब हो जाएँगे। तो इसलिए अब क्या करते हैं कि देखिए मैंने दो कटोरी नाप करके चावल ले लिए हैं। ये चावल बने हुए हैं, यानी कि ये उबले हुए चावल हैं, पके हुए चावल हैं। अब इसके बाद मैंने क्या किया है कि जिस कटोरी से मैंने चावल नापे थे उसी कटोरी से आधा कटोरी मैंने इसके अंदर बेसन मिलाया है और साथ में ही आधा कटोरी मैंने खट्टा दही मिलाया है, यानी कि एक दिन पुराना दही मिलाया। अगर दही खट्टा रहेगा तो ये खाने में बहुत टेस्टी लगेगा और अगर खट्टा दही नहीं है तो आप फ्रेश दही भी इसमें मिला सकते हैं। अब दही मिला देने के बाद इसका क्या करेंगे कि इसको जार में डाल करके और इसे एक फाइन सा पेस्ट बनाएँगे। तो इसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिए एक कटोरी पानी। हल्का सा मैंने जार चला लिया था और उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है पानी। तो देखिए एक कटोरी पानी डालने के बाद इसका टेक्सचर इस तरीके से हो जाएगा, यानी कि ये ज़्यादा बिल्कुल पतला भी नहीं होना चाहिए, हल्का सा दानेदार होना चाहिए। तो उससे क्या होगा कि ये बन करके बहुत ही अच्छा तैयार होगा। तो मैंने इसे हल्का सा दानेदार ही पीसा है और इसके बाद मैंने इसे कर लिया है एक डोंगे में खाली। तो आपके पास अब जब भी बासी चावल बचे तो आप ज़रूर से एक बार इस रेसिपी को ट्राई करें। इसे बनाने के बाद आपको कभी भी ये नहीं रहेगा कि अब मैं चावल का क्या करूँ, क्योंकि गर्मियों के मौसम में चावल बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं, यानी कि पके हुए चावल बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। अब क्या करेंगे ना कि इसके लिए एक मसाला तैयार करेंगे जो कि खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। तो सबसे पहले मैंने इसके अंदर डाल दी है दो हरी मिर्च काट करके डाली है, साथ में मैंने आठ से दस दाने काली मिर्च के डाले हैं। अगर आप अदरक खाते हैं तो आप अदरक ज़रूर से इसके अंदर ऐड करें। मैं तो अभी गर्मी के कारण अदरक बिल्कुल भी नहीं खाती हूँ, तो अगर आप अदरक खाते हैं तो आप अदरक ज़रूर से इसमें डालना नहीं भूलें। अब क्या करेंगे कि इसको मैंने कूट लिया है और ये कूटा हुआ मसाला हमको डाल देना है इस बैटर के अंदर। तो देखिए अब क्या करेंगे कि इसमें थोड़े से और मसाले ऐड करेंगे। तो आधा चम्मच मैंने इसके अंदर जीरा डाला है, साथ में आधा सही चम्मच मैंने इसके अंदर काला नमक डाला है, टेस्ट के अकॉर्डिंग रेगुलर नमक डाला है और उसके बाद आधे से भी आधा चम्मच मैंने इसमें हींग डाली है, यानी कि तीन से चार चुटकी मैंने हींग डाली है। और हींग डालने के बाद इसे हम अच्छी तरीके से फेंट लेंगे। तो देखिए अगर आपको बैटर गाढ़ा लगे ज़्यादा तो आप इसमें और भी पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने इसमें टोटल अभी तक एक कटोरी पानी मिलाया है। अब क्या करेंगे कि इसमें मैंने आधे से भी आधा यानी कि एक चौथाई चम्मच मैंने इसके अंदर बेकिंग सोडा मिलाया है। और बेकिंग सोडा मिला देने के बाद इसे आपको फटाफट से इस तरीके से फेंट लेना है और इसे रखेंगे साइड में। अब क्या करेंगे कि इसके साथ खाने के लिए मैं चटनी तैयार करूँगी। तो मैं आ गई अपने बैकयार्ड गार्डन में और वहाँ से मैं आ, मतलब पुदीने की पत्तियाँ हार्वेस्ट करूँगी। तो मैं आज पुदीने की चटनी बनाऊँगी। आप चाहे तो बिना चटनी के भी इसे खा सकते हैं। अगर आप सॉस खाना पसंद करते हैं तो टमाटो सॉस से भी आप इसे खा सकते हैं, उससे भी ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। अब हमको क्या करना है कि मैंने तीन हरी मिर्च ली है और साथ में सात से आठ कलियाँ मैंने लहसुन की ली है और एक मुट्ठी मैंने इसमें फ्रेश पुदीना लिया है। अगर आपके पास धनिया हो तो आप उसमें धनिया भी मिला सकते हैं। अब क्या करेंगे कि इन सारी चीज़ों को धो लेने के बाद मैंने इसे काट लिया है और इसके बाद मैंने इसे डाल दिया है जार के अंदर। तो जार के अंदर मैंने हरी मिर्च और साथ में लहसुन की कलियाँ डाली है और इसके बाद हम क्या करेंगे कि इसके अंदर डालेंगे आधा चम्मच मैंने इसके अंदर भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है। अगर आपके पास भुना हुआ जीरा नहीं हो तो आप कच्चा जीरा भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है रेगुलर नमक डाला है। साथ में आधा नींबू मैंने इसके अंदर निचोड़ करके डाला है। अगर आप नींबू नहीं खाते हैं तो आप क्या करें कि दही भी डाल सकते हैं इसके अंदर। दही से भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और हमारी चटनी बिल्कुल गाढ़ी बन करके तैयार होगी। अब साथ में मैंने इसके अंदर डाल दिया है थोड़ा सा पानी डाला है और हमारी चटनी पीस करके हो गई है तैयार। तो ये चटनी थोड़ी सी पतली ही रखनी है आपको, इसको ज़्यादा गाढ़ी बिल्कुल भी नहीं करनी है। ये चटनी इसी तरीके से खाने में काम में आएगी। अब चटनी बन जाने के बाद इसे रख देंगे साइड में और चलते हैं आगे की तरफ़, यानी कि जो बैटर हमने रेस्ट पर रखा था। अब इसे बनाने के लिए मैं क्या करूँगी ना कि एक इस तरीके से किनारी वाली थाली ले लूँगी। आपके पास कोई भी बर्तन हो किनारी का तो आप उसे ले लें और इसके ऊपर मैंने डाल दिया है थोड़ा सा तेल, पॉलिश कर दिया है। और इसके बाद अब जो बैटर हमने बना करके रखा था, इस सारे बैटर को मैंने डाल दिया है इसके अंदर, यानी कि थाली के अंदर इस बैटर को मैंने शिफ्ट कर दिया है। अगर आपके पास खमन बनाने वाला सांचा हो तो आप उसमें भी बना सकते हैं, लेकिन मैं आज आपको थाली में बनाना दिखाऊँगी। और कढ़ाई में मैंने कर लिया है पानी गर्म। अब क्या होता है कि पानी गर्म करने के बाद कटोरी जब हम रखते हैं तो तैरने लग जाती है, तो आप क्या करें ना कि कटोरी के अंदर भी थोड़ा सा पानी रखें तो क्या होगा कि इससे आपकी कटोरी बिल्कुल भी पानी में नहीं तैरेगी। और उसके बाद मैंने इसमें रख दी है थाली जिसमें मैंने इस बैटर को डाला था और इसे अब हम कवर करके पकाएँगे आठ से दस मिनट तक। आठ से दस मिनट हो चुके हैं और ये बन करके तैयार हो गया है। और जब ये ठंडा हो गया था तो मैंने इस तरीके से इसे काट लिया है। तो आप ठंडा होने के बाद ही इसे कट करें, ये बन करके बहुत ही सॉफ्ट तैयार होंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने ये कट कर लिए थे। अब इसमें लगाएँगे एक super tasty तड़का। तो मैंने पैन में डाल दिया है तेल, साथ में मैं इसके अंदर डाल दूँगी सरसों। तो मैं पीली वाली सरसों खाने के काम में लेती हूँ, अगर आपके पास काली वाली सरसों तो आप उसे डालें। और इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है एक से डेढ़ चम्मच मैंने तिल डाला है। तिल डालने के बाद ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और साथ ही में मैंने इसमें दो हरी मिर्च को बारीक बारीक काट करके डाल दिया था और इसे अच्छी तरीके से हमें सेक लेना है जब तक कि तिल और इसमें क्रैकल ना होने लग जाए। तो ये दोनों पक चुके हैं। अब क्या करेंगे कि इसके अंदर जो हमने chawal ke khaman बना के रखे थे इसको मैं डाल दूँगी। इसके अंदर डाल देने के बाद इसे हमें अच्छी तरीके से टॉस कर लेना है। तो देखिए आप इसी तरीके से इसे कम से कम दो से तीन मिनट तक सेक लें। उससे क्या होगा कि बहुत ही टेस्टी बनेगा खाने में। और साथ में मैंने इसके अंदर डाल दिया है सांभर मसाला। तो आप सांभर मसाला ऐड करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। आप ज़रूर से एक बार सांभर मसाला डालें। और अगर आप खट्टा खाने के शौकीन हैं तो आप इसके ऊपर नींबू भी डाल सकते हैं, लेकिन चटनी में नींबू था इसलिए मैंने इसके ऊपर नींबू बिल्कुल भी नहीं डाला है। तो अब इसके ऊपर डालेंगे चटनी और ये देखिए बन करके हो गया है बिल्कुल तैयार। तो सबसे पहले मैं सोच रही थी कि मैं ही टेस्ट करती हूँ और देखती हूँ कि बच्चों को पसंद आएगा या नहीं, क्योंकि अगर मुझे पसंद आएगा तो बच्चों को ज़रूर से पसंद आएगा। तो ये बन करके बहुत ही टेस्टी तैयार हुआ है और आज हमारी बच्ची घर पर ही थी तो इनके लिए बनाया है ये super tasty ब्रेकफास्ट और इन्हें भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है।